आज हम बनाने जा रहे हैं amritsari style Paneer Bhurji. बहुत ही फ़ेमस स्ट्रीट फ़ूड है ये अमृतसर का और बहुत ही टेस्टी ये भुर्जी बनकर तैयार होती है। तो चलिए फिर जल्दी से इसे बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बेसन का बेस बनाएँगे तो दो चम्मच तेल हम गरम कर लेंगे कढ़ाई में, फ्लेम एकदम लो पर रखेंगे और दो ही चम्मच हम यहाँ पर बेसन के ले लेंगे। लो फ्लेम पर लगातार हमें बेसन को अच्छे से भूनना है। लगातार चलाते रहिए, बढ़िया से भून लीजिए। तब तक भूनना है जब तक इसका कलर हल्का हल्का चेंज नहीं हो जाता। दो मिनट का टाइम लगेगा, इसका कलर हल्का हल्का सुनहरा हो जाएगा, बढ़िया सी खुशबू आ जाएगी। इस टाइम पर इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक। थोड़ा नमक अभी डाला है, थोड़ा जब ग्रेवी बनाएँगे तब डालेंगे। लगातार अच्छे से मसालों को भी चलाते हुए बेसन के साथ में भून लेंगे एक मिनट तक। उसके बाद हम इसमें गर्म पानी डाल देंगे। पानी आधा या एक कप डालिए या इतना डालिए जिसमें बेसन का अच्छे से पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। तो ज़रूरत के हिसाब से पानी डालिए, बेसन को लगातार चलाते रहिए और एक गाढ़ा पेस्ट बनाकर हमें इसका तैयार करना है और फ्लेम लो पर रहेगा पूरे प्रोसेस में। जैसे ही इस कंसिस्टेंसी का पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा, हम इस पेस्ट को अलग से एक बोल में बाहर निकाल देंगे और इसे ग्रेवी में बाद में यूज़ करेंगे। अब हम बनाएँगे ग्रेवी तो कढ़ाई में ले लेते हैं दो चम्मच बटर, फ्लेम रहेगा लो पर। बटर जब गर्म हो जाएगा, पिघलने लग जाएगा, तब दो कटे हुए प्याज हम इसमें डाल देंगे। प्याज को बारीक बारीक काटना है, लगातार चलाते हुए लो से मीडियम फ्लेम पर प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है। तब तक भूनना है जब तक इसका कलर हल्का हल्का सुनहरा नहीं होने लग जाता, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब इसमें डालेंगे आधा इंच अदरक कूट कर लिया है, तीन हरी मिर्चें ले ली है। इन्हें भी लगातार चलाते हुए एक मिनट तक और अच्छे से भून लेंगे ताकि जो अदरक का कच्चापन है वो निकल जाए और बढ़िया से ये भी भूनकर तैयार हो जाए। तो एक मिनट हमने इन्हें और अच्छे से चलाया और अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर। टमाटर के हमने ऐसे पतले पतले से स्लाइसेस कर दिए हैं, आप चाहें तो गोल गोल भी काट कर डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक हम और डालेंगे। अब दोबारा हम इन्हें अच्छे से इस तरीके से कट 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 करेंगे टमाटर के ऊपर और मिक्स करते रहेंगे ताकि जो टमाटर हैं वो और थोड़े से टूट जाएँ और जल्दी से सॉफ्ट हो जाएँ। टमाटरों को सॉफ्ट ही करना है, बहुत ज़्यादा मैश नहीं करना है। जैसे ही ये हो जाएगा, हम इसमें जो बेसन का पेस्ट हमने बनाकर रखा था वो डाल देंगे और उसको डालने के बाद दोबारा हम इसे अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट तक और हम पकाएँगे। ये बहुत ही डिफरेंट सी Paneer Bhurji बनकर तैयार होती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसमें पनीर डाल देंगे। डेढ़ सौ ग्राम पनीर लिया है, पनीर को कद्दूकस नहीं करना है, इस तरीके से हाथों से ही हमें इसे क्रम्बल करना है। पनीर आप पैकेट वाला भी ले सकते हैं, घर का बनाया हुआ भी ले सकते हैं और अगर आप बाहर से ख़रीद के लाए हैं तो वो भी ले सकते हैं। पनीर डालने के बाद हम ग्रेवी और पनीर को अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। लगातार चलाते हुए हम इसे एक से दो मिनट तक अच्छे से पका लेंगे ताकि जो पनीर है वो ग्रेवी में अच्छे से मिल जाए, घुल जाए। अब हम इसमें डाल देंगे आधा कप गरम किया हुआ पानी। अगर आप अमृतसर में कभी जाएंगे या कभी गए होंगे तो आपने नोटिस किया होगा कि वहाँ पर वो लोग दूध का इस्तेमाल करते हैं ग्रेवी बनाने के लिए। हम यहाँ पर लेकिन पानी यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो पानी की जगह दूध यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से हमने इसे दोबारा से मिक्स किया है। मिक्स करने के बाद एक मिनट के लिए इसे छोड़ दें। एक मिनट बाद आप देखेंगे जो तेल बटर हमने डाला था वो इस तरीके से ऊपर आ जाएगा। दोबारा इसे हम मिक्स करेंगे। कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से इसकी एडजस्ट कर सकते हैं, कितना गाढ़ा या कितना पतला आपको चाहिए। अब इसमें आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा धनिया हमने ऊपर से डाल दिया है। मिक्स करेंगे इसे और देखिए बढ़िया सी गर्मा गर्म Paneer Bhurji हमारी बनकर एकदम तैयार है। इसे ब्रेड, प्याज और हरे धनिए की चटनी के साथ में सर्व किया जाता है। कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।